हेले वरीवन आप सबका स्वागत है रिशमास टेस्टी फूर चैनल में आज मैं आपके साथ रेसिपी नहीं तो दीवाली के लिए कुछ खास इंपोर्टन टिप्स शेयर करने वाली हो तो इस वीडियो के इंट तक जरूर देखिएगा आज की पहली टिप्स की खाने में आप जादा से जादा सलाड और हिंदी ड्रिंक्स जरूर पिए जो आपके सेहत के लिए अच्छे रहेंगे आज की दूसरी टिप्स करंजी बनाने के लिए या फिर आप नरियल की कोई भी होल चीज बनाना चाहते हो या रेगिलर भी खाने में आप इस तरह का डारक नरियल ही यूज करें एक इस से लाइट कलर होता है और एक डार कलर होता है इसकी प्राइस थोड़ी ज़ादा होती है लेकिन टेस्ट में बहुत ही अच्छा होता है आज की तिसरी टिप्स आप दिवाली के किसी भी रेसिपी में वनहस्पती घी याने डाल दे का बिल्कुल भी यूज ना करें उसकी जगह आप घर का गी यूज कर सकते हो और अगर आपके घर में गी नहीं है तो आप बटर यूज कर सकते हो बटर में भी बहुत सारी में भी गरम कर सकते हो और फिर से क्रिस्पी बन जाएगी आज की पाच्वी टिप्स दिवाली के सीजन में कभी बी रेडी मेडी मिठाई बिल्कुल भी ना खरीदे इन दिनों में जादा कॉंटिटी में मिठाई बनाई जाती है तो मिठाई बनाने के लिए जूमावा और दूद का इस्तमाल किया जाता है वो मिलावट का होता है उसमें जो चीनी डाली जाती है हमारी जो रेगिलर चीनी होती है वो नहीं होती तो आर्टिपिशन स्विटनर यूज करते है जो हमारे शरीर के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते अगर आप घर पर मिठाईया बनाना चाहते हो तो कुछ रेसिपी मैंने अपलोड की है और उन सब की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आज की छटी टिप्स अगर अनारसा तलते वक्त गुल रहा है तेल में या फिर गी में तो आप अनारसे के आटे में चाशनी थोड़ी एक्स्ट्रा बन गई है तो आप इसे रात भर एसे ही रख दीजेगा चाशनी और बुंदी रात भर रखने के बाद आप इसे नेक्स्ट फिर से लड़ू बना सकते हो आज की आटवी टिप्स अगर आपकी चकली सौफ्ट बन रही है तो आप इसमें और क्रिस्पी नहीं बन रही है तो आप इसमें थोड़ा फिर से चकली का चावल काटा डाल सकते हो आप फिर चकली का जो आटा हम घर पर बनाते हैं और भी उसमें फिर से मिक्स कर सकते हो इसके अलावाज आपकी चकली बहुत ही क्रिस्पी बनाने के लिए जब आप उसमें तेल डालते हो तेल बहुत जादा गरम करके डालिएगा आपकी चकली क्रिस्पी बनेगी तो एक थी आज की कुछ दिवाली स्पेशल टीप्स I hope आपको अच्छी लगी होते इस वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में किसी एक नई रेसिपीट के साथ तब तक के लिए बबाए